जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों, आपको पता होगा कि भारतीय जनता पार्टी की प्रवक्ता nupur sharma ने एक डिबेट के दौरान पैगंबर मोहम्मद साहब के खिलाफ आपत्तिजनक बातें बोल दी थी, उनके अपमान किया था भरी डिबेट के अंदर, जिसके बाद उनकी गिरफ्तारी को लेकर कानपुर में हिंसा हुई। अब बरेली में भी अल्टीमेटम दे दिया है, लेकिन ये विवाद नेशनल ना होकर इंटरनेशनल बन गया है। तो इस पर अरब देशों ने कड़ी प्रतिक्रिया जताई है और भारत के सामानों का बहिष्कार करने की अपील की है। पूरा मामला क्या है आगे बात करेंगे, लेकिन आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा एंड तक देखना और एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब किए बिना कहीं मत जाना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो भाइयों सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। भारतीय जनता पार्टी की प्रवक्ता nupur sharma ने टाइम्स now channel पर पैगंबर मोहम्मद साहब के ऊपर आपत्तिजनक बातें कही, जिनकी गिरफ्तारी को लेकर कानपुर में हिंसा हुई। बरेली में भी अल्टीमेटम दे दिया गया और लोग जगह-जगह पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं इनकी गिरफ्तारी को लेकर, लेकिन गिरफ्तारी अभी तक नहीं हुई। और वहीं किसी ने लीची की फ़ोटो social media पर डाल दी थी, तो उसे 24 घंटे के भीतर गिरफ्तार कर लिया गया, ये कहकर कि आपने शिवलिंग का अपमान किया है। लेकिन nupur sharma ने लाइव डिबेट के दौरान पैगंबर मोहम्मद साहब के खिलाफ आपत्तिजनक बातें कही, उसकी अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई। तो दोस्तों, अब मामला विदेशों में भी पहुंच गया है और जगह-जगह पर भारत की आलोचना हो रही है। अमेरिका ने कहा कि दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र और कई धर्मों का घर माने जाने वाले भारत में लोगों और उनके धार्मिक स्थानों पर हमले की घटनाएं बढ़ी है और अरब देशों ने भी इसके ऊपर अपनी कड़ी प्रतिक्रिया दी है। और एक ट्वीट में कहा गया है कि BJP ने अपनी रेड लाइन क्रॉस कर दी और आगे कहा गया है कि पैगंबर मोहम्मद साहब के खिलाफ आपत्तिजनक बातें बोली। और मैं आपको बता दूं कि पैगंबर मोहम्मद साहब का अपमान मुस्लिम समाज किसी भी हालत में बर्दाश्त नहीं करता। सब सहन कर सकते हैं, लेकिन नबी की शान में गुस्ताखी बिल्कुल भी सहन नहीं कर सकते। इसको लेकर इंडिया में कुछ इतना खास तो नहीं हुआ, लेकिन इसको लेकर अरब देशों ने चेताया है कि अरब देशों का माहौल खराब हो सकता है। अरब देशों ने कहा कि उनके यहाँ पर जो हिंदू रह रहे हैं उन पर खतरा हो सकता है। और एक और अरब के जर्नलिस्ट ने ट्वीट करके लिखा है कि हम इस मुद्दे को इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से आह्वान करते हैं कि वे भारत के उन चरमपंथियों को जवाब दें जो जानबूझकर मुस्लिमों की पवित्रता का अपमान करते हैं। अरब की एक और मीडिया ने लिखा कि अरब देशों में इस समय गुस्से की लहर है और BJP के एक नेता द्वारा पैगंबर मोहम्मद साहब पर आपत्तिजनक भाषण दिया गया जो पीएम मोदी की पार्टी से है और इसमें इन्होंने बायकॉट करने की अपील की है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि भारत के लगभग 35 मिलियन से भी ज़्यादा लोग विदेशों में काम करते हैं, जिसमें से ऑलमोस्ट 8.5 मिलियन लोग मिडिल ईस्ट में काम करते हैं, यानी अरब देशों में काम करते हैं, जहां से लगभग 87 बिलियन डॉलर यानी इंडियन रुपीज़ में 67.1 फाइव खरब रुपए हर साल इंडिया में भेजते हैं, जो हमारे भारत की जीडीपी का लगभग तीन परसेंट से भी ज़्यादा हिस्सा है। अब आप सोच सकते हो कि यही हालात चलते रहे और और इसी तरह से नफ़रतें फैलती रही तो 35 मिलियन लोग बेरोजगार भी हो सकते हैं, जो कि एक बहुत बड़ा आंकड़ा है। और भारत भी मिडल ईस्ट से कई बिलियन डॉलर का व्यापार करता है हर महीने। अब आप सोच सकते हो कि अगर वो लोग हमारे देश का बायकॉट करना चालू कर दे तो हमारे देश का क्या होगा। लेकिन ये बात उन नफ़रतियों को समझ में नहीं आती, इन्हें सिर्फ हिंदू मुस्लिम में नफ़रतें बांटना आती है। उधर इजिप्ट ने भी इसके ऊपर अपनी कड़ी प्रतिक्रिया दी है और भारत के खिलाफ बायकॉट करने की अपील की है। दोस्तों, आप सोच सकते हो कि हमारे देश की छवि कहाँ पर जा रही है, हम इस पर ध्यान क्यों नहीं दे पा रहे हैं। बस दोस्तों, आपसे इतना ही कहना चाहूँगा कि आपस में प्यार बना करके रखो और जो नफ़रत फैला रहे हैं उनके खिलाफ आवाज़ उठाओ। दोस्तों, इसके ऊपर आपका क्या ओपिनियन है, अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपसे कुछ दरख्वास्त है, जब वीडियो पर आ गए हो तो वीडियो को लाइक करना और एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उन्होंने सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि इसी तरह की वीडियोस मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूँ और काफ़ी ज़्यादा मेहनत भी लगती है वीडियो बनाने में, तो भाई सब्सक्राइब जरूर कर देना। और फेसबुक पर देख रहे हो तो पेज को ज़रूर फॉलो करना और शेयर भी कर देना। तो मिलते हैं ऐसी किसी इन्फॉर्मेटिव सी वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।